हेलो बच्चों, कैसे हो आप सभी? अ, कुछ बच्चों का डाउट आया था कि ये यूक्लिड डिवीजन लेमा का यूज़ कर कर <clears throat> हमें ये, अ, कुछ प्रूफ करने वाले क्वेश्चंस थे हमारे चैप्टर नंबर 1 में, अ, नंबर सिस्टम के अंदर। एक्सरसाइज 1.1 के अंदर क्वेश्चन नंबर 5 था, use the Euclid's division lemma to show that the cube of any positive integer is of the form of nine M, nine M plus one and nine M plus eight. ये हमारा क्वेश्चन था। ये एक्सरसाइज 1.1 के अंदर क्वेश्चन नंबर 5 दिया हुआ है। तो हम इसी क्वेश्चन से आज अपना क्लास का शुरुआत करते हैं। तो <clears throat> इस क्वेश्चन में करना क्या है एक्चुअली में, एक, पहले तो ये जान लो कि ये, अ, एक हाइपोथेटिकल क्वेश्चन है। यहाँ पे हमारा कोई नंबर फॉर्म में रि-, रिजल्ट नहीं निकल के आएगा, जबकि हमारे, हमें कुछ ना कुछ लेट करना होगा और उससे अज्यूम करते हुए अपने रिजल्ट को फाइंड आउट करना होगा। ठीक है, तो हमें प्रूफ क्या करना है कि cube of any positive integer is of the form of nine M, nine M plus one and nine M plus eight. ठीक है, तो हम इसे प्रूफ करते हैं। तो let's say there are two, uh, alphabets, two numbers A and B are the two positive integers. <clears throat> दो ए और बी मेरे दो पॉजिटिव इंटीजर्स हैं, इस तरीके से हैं कि ए मेरा बड़ा है और बी मेरा छोटा है। तो अगर मैं यूक्लिड डिवीजन लेमा की बात करूं तो वहां पे होता क्या था कि जो बड़ा होता था वो मेरा क्या कहलाता था, डिविडेंड, और जो छोटा होता था वो मेरा क्या कहलाता था, डिवाइजर, है ना। तो डी, अ, डिविडेंड इक्वल टू में डिवाइजर इंटू में क्वोशेंट प्लस रिमाइंडर, ये हमारा जनरल फॉर्म है जो हमने पहले भी पढ़ रखा है। तो यहाँ पर डिविडेंड क्या हो जाएगा, A divisor B quotient Q and the remainder is R. ठीक है, यहां तक क्लियर है। अब देखो मुझे किस फॉर्म में लेके आना है अपना आंसर, हमें लेके आना है the cube of any positive integer. हमें क्या लेके आना है, the cube of any positive integer is of, is of the form of nine M, nine M plus one and nine M plus eight, है ना। तो अभी मैं, मैं यहाँ पे क्या लेट करूंगा कि मेरा जो डिवाइजर है वो 3 होना चाहिए। और 3 क्यों लिया मैंने, 3 नंबर क्यों लिया, क्योंकि एक्चुअल में 3 जो है वो मल्टीपल ऑफ 9 है, और अगर मैं उसे मल्टीप्लाई बार बार करूंगा यानी कि 3 टाइम्स या फिर 9 को 3 से मल्टीप्लाई करूंगा तो 27 आ जाएगा, और 27 जो है वो आप जानते हो कि 27 जो है वो 3 का क्यूब होता है। तो वही तो पूछ रहा है वो, the cube of any positive integer, या तो वो नाइन एम की फॉर्म में हो या नाइन एम प्लस वन की फॉर्म में हो या नाइन एम प्लस एट की फॉर्म में हो। ठीक है, ठीक है, आगे बढ़े। अब देखो अगर मैं डिवाइजर जो है उसको थ्री ले लेता हूं तो अब यहाँ पे है क्या कि डिविडेंड मैंने ए माना था तो ए इक्वल टू में थ्री क्यू प्लस आर हमारी फॉर्म बन गई, क्योंकि मैंने डिवाइजर जो है वो क्या लेट कर लिया, थ्री लेट कर लिया। और क्यों लेट किया थ्री, क्योंकि इसी को जो मैं नाइन से मल्टीप्लाई करूंगा तो ट्वेंटी सेवन आ जाएगा, और ट्वेंटी सेवन जो है वो क्या है, थ्री का क्यूब है, तो उससे क्या हो जाएगा, वो जो नंबर है उसका क्यूब का फॉर्म मेरे को मिल जाएगा। ठीक है, तो अब यहाँ पे क्या है कि मैंने रिमाइंडर क्या लेट किया, जीरो। क्यों, अगर रिमाइंडर मेरा जीरो होगा तभी वो नंबर जो है वो टोटली डिविजिबल होगा यूक्लिड डिवीजन लेमा से। तो मैंने रिमाइंडर क्या किया, जीरो लेट किया। अगर मेरा रिमाइंडर जीरो है, अगर मेरा रिमाइंडर जीरो है तो in such situation, in such situation A मेरा थ्री क्यू आ जाएगा, है ना। नाउ क्यूबिंग बोथ साइड, अगर मैं क्यूबिंग बोथ साइड करता हूं तो ए का क्यूब इक्वल टू में थ्री क्यू का होल क्यूब हो जाएगा, यानी कि जो किसके इक्वल आ जाएगा ट्वेंटी सेवन क्यू क्यूब के, जिसको आप लिख सकते हो नाइन इंटू में थ्री क्यू क्यूब लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं ऐसे। तो ये आपको दिख रहा होगा ये जो बचा हुआ थ्री क्यू क्यूब है इसको हमने क्या लेट कर लिया, एम। हमें नाइन एम पहली फॉर्म बनानी थी, हमारी फॉर्म बन गई नाइन एम। देखो नाइन का मल्टीपल बना दिया इस पूरे, अ, मोनोमियल को, और फिर मैंने क्या बता लेट कर लिया उसे कि मेरा जो एम है वो थ्री क्यू क्यूब है। ठीक है, तो मेरा उस हिसाब से क्या आंसर आ गया कि मेरा जो, अ, मेरा जो फर्स्ट, अ, पार्ट मुझे प्रूफ करना था वो मेरा नाइन एम प्रूफ हो गया, है ना। अब कमिंग पार्ट में आते हैं। कमिंग पार्ट में क्या कह रहा है कि अगर मेरा रिमाइंडर मैं लेट करता हूं वन तो मेरा डिविडेंड क्या बन जाएगा, ए इक्वल टू में three Q plus one, A equal to में क्या बन जाएगा, थ्री क्यू प्लस वन बन जाएगा। देखो हमारा क्या, अ, ये जो मेरा रिमाइंडर है अगर मैंने वन लेट कर लिया इसको तो मेरा फॉर्म क्या बन जाएगा, ए इक्वल टू में थ्री क्यू प्लस वन। ठीक है, तो अब मैं क्या करूंगा, क्यूबिंग बोथ साइड करूंगा, तो ए क्यूब का फॉर्मूला थ्री क्यूब प्लस वन का होल क्यूब है ना। तो अब अगर मैं देखूं तो ए प्लस बी के होल क्यूब का फॉर्मूला लग जाएगा, और फॉर्मूला क्या होता है, A cube plus three A square B plus three A B square plus B cube, है ना। तो अगर मैं देखूं यहाँ पे इस फॉर्मूले के हिसाब से तो मेरा ए क्यूब तो यही होना चाहिए था, तो थ्री क्यू, क्यू का whole cube plus three, three Q का होल स्क्वायर इंटू में one plus three, three Q into में वन का स्क्वायर प्लस वन का क्यूब, मैंने इसका क्यूब खोल दिया। ठीक है, अब क्या करें, जो आगे का जितना बचा हुआ पार्ट है जहां तक क्यू आ रहा है मेरा एज अ, अ, वेरिएबल मेरा एक क्यू आ रहा है, वहां तक को छोड़ो, बचा हुआ जो है मेरा वन निकल के आ गया। अब जो मेरे आगे वाला पार्ट है इसमें से मैं नाइन क्या कॉमन ले सकता हूं। अगर मैं नाइन कॉमन ले लूंगा तो देखो नाइन इंटू में ये पूरी फॉर्म प्लस वन, यानी कि मैं अगर इस पूरे को एम लेट कर लूं, इस पूरे को अगर मैं एम लेट कर लेता हूं तो क्या आ जाएगा कि nine M plus one answer आ जाएगा। तो मैं यहाँ पे एम को क्या लेट कर रहा हूं, मैंने बोला ना हाइपोथेटिकल क्वेश्चन है ये, बिल्कुल यहाँ पे आपको अज्यूम करना पड़ेगा बार बार। तो यहाँ पे मैं एम जो है वो अज्यूम कर रहा हूँ थ्री की Q cube plus three Q square plus Q. ठीक है, तो उससे मेरा क्या आंसर आ गया कि ए क्यूब इक्वल टू में नाइन एम प्लस वन, ठीक है। अब अगर मैं, अ, रिमाइंडर जो है वो टू लेट करता हूँ, अगर मैं रिमाइंडर टू लेट करूँ तो उस केस में क्या आएगा, देखो अब मेरा ए जो है वो थ्री क्यूब प्लस टू बन गया। अब फिर दोबारा मैंने क्यूबिंग किया और वही ए प्लस बी के होल क्यूब का फॉर्मूला यूज किया। जैसे ही ए प्लस बी के होल क्यूब का फॉर्मूला यूज करूंगा तो ऐसे एक्सपेंड हो जाएगा, बट अब यहाँ पर जब लास्ट वाले को एक्सपेंड करूंगा तो वो टू का क्यूब बन जाएगा, और टू का क्यूब क्या होता है, एट होता है। तो बाकी जितने भी मेरे वेरिएबल वाली टर्म्स थी उसमें से नाइन कॉमन ले लिया, नाइन जब मैंने कॉमन ले लिया तो एक ऐसी फॉर्म बन जाएगी, और इस पूरे के पूरी फॉर्म को मैं क्या लेट कर लूंगा, एम, ठीक है। अगर मैं इसको एम लेट कर लेता हूं तो क्या आंसर आ जाएगा, नाइन एम प्लस एट। तो इस हिसाब से मैं क्या बोल सकता हूं, the cube of any positive integer is either of the form of nine M, nine M plus one और नाइन एम प्लस एट। इस तरीके से बेटा ये क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। और <clears throat> अगर देखा जाए तो ये एक हाइपोथेटिकल क्वेश्चन है, हम जब, अ, रूबरू होंगे, मिलेंगे एक दूसरे से, तो फिर दोबारा हम इन क्वेश्चंस को वापस से ट्राई करके देखेंगे। टिल then अगर आपको, अ, डाउट लग रहा है तो वापस से इस, अ, वीडियो को चला के देखो और आपका कंसेप्ट जो है वो क्लियर हो जाएगा। तो नेक्स्ट पार्ट पे आते हैं बेटा। ये हमारा कुछ होमवर्क है जो हम पहले भी पढ़ चुके हैं। Find the HCF using the Euclid division lemma. दो क्वेश्चंस दिए हैं छोटे-छोटे, आप यूक्लिड डिवीजन लेमा का यूज करो और इनका एचसीएफ फाइंड आउट करो। अब एक पार्ट और हम देखते हैं जो कि चैप्टर नंबर वन के अंदर है कि हमें एचसीएफ निकालना होता है using, uh, any method, using prime factorization method और यूक्लिड डिवीजन लेमा। बट यहाँ पर ना हमारे जो क्वेश्चन है वो वर्ड प्रॉब्लम की फॉर्म में, वर्ड प्रॉब्लम जहाँ पे लैंग्वेज लिखी हुई है उसको डिकोड करके समझना और फिर आंसर निकालना है। तो देखो अब क्वेश्चन अपना कैसा है कि यहाँ पर, अ, एक स्वीट सेलर है जो कि फोर ट्वेंटी काजू बर्फी बेच रहा है, है ना, क्या बेच रहा है, काजू बर्फी बेच रहा है, और थ्री थ-, वन थर्टी बादाम बर्फी बेच रहा है। And she, uh, she wants to stack them in such a way that the each stack has the same number and they keep up the at least area of the tray. कम से कम एरिया, एक वर्ड यूज हुआ है यहाँ पे, बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है। अगर उस वर्ड को आप क्वेश्चन के अंदर पकड़ लोगे तो आपको पता लग जाएगा आपको एलसीएम निकालना है क्वेश्चन में या एचसीएफ निकालना है। वो वर्ड है क्या, लीस्ट वर्ड यूज किया है इसने। तो जहां पर एटलीस्ट वर्ड यूज हो रहा हो, मिनिमम वर्ड यूज हो रहा हो, ठीक है, जहां पे साउंड कर रहा हो कम, कुछ कम है, कम से कम, ठीक है, तो जहां पे मिनिमम वर्ड यूज हो रहा हो, एटलीस्ट वर्ड यूज हो रहा हो, तो इन सब क्वेश्चंस के अंदर आपको क्या निकालना है, आपको निकालना है HCF। तो आपको क्या निकालना है यहाँ पर? एचसीएफ निकालना है। अब देखो एचसीएफ निकालना है, तरीका बिल्कुल आसान। हम प्राइम फैक्टराइजेशन भी अगर करें तो 420 हमारे पास कौन सी है? काजू बर्फी है, और 130 कौन सी है? हमारी बादाम बर्फी है। तो काजू बर्फी का अगर हम, अ, प्राइम फैक्टराइजेशन करें तो 4 2 0, 2 2 ज़ा 4, 1 ज़ा 0, 3 7 ज़ा 0, 7 1 ज़ा 7, फिर 2 5 ज़ा। और अगर हम देखें तो फैक्टर्स क्या क्या बन गए, 2 इंटू में 3 इंटू में 7 इंटू में 2 इंटू में 5 इंटू में 1, ऐसा बनेगा। और अगर मैं दूसरा वाला देखूं, मेरा 130 वाला जो है स्टैक, 130 वाले में क्या बनेगा, 130 वाले में ऐसे बनेगा, देखो ध्यान से देखना, 2 6 ज़ा 5 ज़ा, ठीक है। अब अगर मैं यहां देखूं तो क्या बना, 2 इंटू में 13 इंटू में 5 इंटू में 1। मुझे इन दोनों के बीच में क्या कैलकुलेट करना है, एचसीएफ कैलकुलेट करना है। To calculate the, uh, to calculate the num, uh, uh, what we have to calculate the number that can be placed in each stack for this purpose, ठीक है। वो कम से कम नंबर जिसमें सारे के सारी बर्फी जो है मेरी आ जाए एक स्टैक के अंदर। स्टैक का मतलब क्या, एक नंबर ऑफ ऑर्डर में अरेंज किया हुआ एक बर्फी का ढेर, ठीक है, ढेर नहीं, ऑर्डर में अरेंज किया हुआ एक, अ, बर्फियों की एक लाइन, ठीक है। तो अब यहां पर हम देखें तो होगा क्या कि 420 और 130 का मेरे को क्या निकालना है, एचसीएफ निकालना है। और एचसीएफ का मतलब हम जानते ही हैं सर, सिर्फ कॉमन पार्ट, और जो नॉन कॉमन है उसको क्या कर दो आप, एलिमिनेट कर दो। तो कॉमन पार्ट कौन कौन सा है, इसके अलावा और कोई कॉमन पार्ट नहीं आ रहा, तो यानी कि मेरा एचसीएफ क्या निकल के आएगा, 420 और 130 का क्या निकल के आएगा, 2 cross 5 cross 1, so the answer is 10, ठीक है। इस तरीके से आप वर्ड प्रॉब्लम वाले क्वेश्चंस को समझो, जहां पे लीस्ट लिखा होगा वहां पे आपको क्या निकालना होगा, L C, HCF, और जहां पे एट मोस्ट वर्ड साउंड हो रहा होगा, एट मोस्ट, मैक्सिमम, ठीक है, इन सब क्वेश्चंस के अंदर आपको क्या निकालना होगा, एलसीएम निकालना होगा, ठीक है। बट ये साउंड अलग-अलग कर रहे हैं, ठीक है। तो आपको क्या करना है, जहां पे लीस्ट कम से कम वाली बात हो रही हो, कम से कम में अरेंज करना है, तो वहां पे आपको एचसीएफ निकालना है, जहां ज्यादा से ज्यादा में करना है वहां पे आपको एलसीएम निकालना है, ठीक है बेटा। एक क्वेश्चन और है, एक पार्ट और रह गया है जो आज हम करेंगे, उसके बाद खत्म करते हैं। अ, हमें क्या करना है, आज प्राइम फैक्टर ट्री भी एक सीख लेना है, और इस पे बेस्ड जितने भी क्वेश्चन आपको एनसीईआरटी की बुक में मिले वो सारे कर लो। तो प्राइम फैक्टर, फैक्टर ट्री है क्या, फैक्टर ट्री प्राइम फैक्टर से बना हुआ एक ट्री है। तो जैसे मैं टू थर्टी, थर्टी फोर की बात करूं, अगर यही क्वेश्चन मेरे पास है तो मैं क्या कर रहा हूँ, पहले इसका एक एलसीएम निकाल लिया मैंने, फैक्टर्स बना लिए सॉरी मैंने इसके। तो फैक्टर्स कैसे बनेंगे, आपको दिख रहा है टू वन ज़ा टू, टू वन ज़ा टू, टू सेवन ज़ा, फिर थ्री थ्री ज़ा नाइन और थ्री नाइन ज़ा ट्वेंटी सेवन, फिर थ्री वन ज़ा थ्री थ्री ज़ा नाइन और थर्टीन वन ज़ा थर्टीन। अब देखो यही चीज ना बस टेबल की फॉर्म में, ट्री की फॉर्म में अरेंज कर देनी है। देखो आपको दिख रहा होगा टू थर्टी फोर यहाँ लिखा हुआ है, इसको मैंने यहाँ लिख दिया। <clears throat> फिर जो टू इधर लिखा था इसको इधर लिख दिया, वन हंड्रेड सेवनटीन को इधर लिख दिया। अब अगेन अगला स्टेप देखो, थ्री ये रहा, थ्री ये रहा, हंड्रेड थर्टी नाइन ये रहा, थर्टी नाइन ये रहा। उससे अगला स्टेप थ्री ये रहा, थ्री इधर है, सॉरी थर्टी नाइन वाला स्टेप में थर्टीन मेरा इधर है, थर्टीन मेरा इधर है और थ्री मेरा इधर है, ठीक है। इसके बाद वाला स्टेप भी लिखना चाहो अगर थर्टीन, सॉरी यहाँ पे हमने थोड़ा गलत लिख दिया, ये थ्री है और ये मेरा थर्टीन है। अब फिर दोबारा थर्टीन है, थर्टीन को ब्रेक करेंगे, बट थर्टीन अपने आप में ही एक प्राइम नंबर है तो इसलिए फिर दोबारा ये ब्रेक होगा नहीं। तो हमारा फैक्टर्स क्या है, अब देखो अगर इसके आप एल एच एस में देखोगे ना, सारे के सारे नंबर्स मेरे क्या हैं, प्राइम नंबर्स हैं, सारे के सारे मेरे प्राइम नंबर्स हैं, है ना। तो इस तरीके से हम प्राइम फैक्टर ट्री बना सकते हैं। तो आपको प्राइम फैक्टर ट्री बनाना है किस किस का, नौ सौ पैंतालीस का, थ्री एट टू फाइव का, वन सेवन सेवन वन का, टू जीरो फाइव सेवन जीरो का, ठीक है। फैक्टर ट्री आप बनाइए और इसके साथ साथ आज का टॉपिक जो है हमारा वो भी खत्म हो गया और हम आगे बढ़ेंगे अगली क्लास में, अगले टाइम में, अगले वीडियो में, ठीक है। तो अब तक के लिए बेटा okay bye, tata, see you.